हाई गुद मॉर्निंग एवरिपान जैसे कि हमारी डॉक्टर ने बोला कि प्रेग्नेंसी में फास्ट रख सकते हैं या नहीं यह एक बहुत ही वैलिड क्वेशन है So as a dietation I would recommend you yes you can Fasting का मतलब बहुत ज्यादा खाना खाना या फिर बिल्कुल भूके रहना ऐसा बिल्कुल भी नहीं है Fasting का मतलब है कि आप ऐसी चीजों का संकल्प ले आप ऐसी चीजों के बारे में promise करें अपने आप से जो की आपकी health benefit के लिए हो जैसे के fried food, जैसे के processed food, जैसे के junk food, जैसे के canned food, इस तरहे की चीज़े या फिर बहुत जदा spicy food ऐसी चीजों से अगर हम थोड़े time के लिए अपनी body को बचाए रखते हैं, दूर रखते हैं तो वो हमारी health के लिए एक बहुत positive impact दालता है बहुत सारे हमारे पास option है और आप सभी लोग यह जानकर बहुत सर्प्राइज होंगे कि कुटू जो की especially नवरातर में या किसी भी fast में बहुत अच्छी मात्रा में खाया जाता है और बहुत सारी जिगे पर खाया जाता है तो कुटू अपने आप एक ऐसा सीरियल है जिसमें बहुत अच्छी मात्रा में protein है और high biological value protein है जब हम खिचडी बनाते हैं तो दाल और चावल का mixture लेते हैं रोटी और सबजी का mixture लेते हैं या रोटी और दाल का mixture लेते हैं ताकि उसे हमें complete protein बना सके लेकिन कुटू बाकी के सब सीरियल्स के मकाबले में एक कुटू ही ऐसा food है जिसमें हमें अलग से कुछ additionary करने की जर हैं और जैसे के समा के चावले, सिंगारी का आता है, there are variety of foods, so you can enjoy your fasting with doing all those preparation with such kind of foods, अब जो भी हमने इन खाने की बात की, उसको हम पूरे दिन भर में कैसे distribute कर सकते हैं, अगर एक pregnant female को 1800-2200, उसके customized तरीके से अगर हमने कुछ calories या protein set किये हैं, अब अगर हम normal खाना नहीं खा र नहीं का रहे हैं, तो अगर वो 9 दिन की fasting करते हैं, तो अपनी उसी calories, उसी protein, उसी minerals, उसी vitamins और उसी fats को किस तरह से distribute कर सकते हैं, यह हमें समझना जरूरी है, और distribution भी equally जरूरी है, अगर आप morning में, जैसे के milk के टाइम पर, सुबह उटते ही आप नारेल पानी से शुरुआत क कर सकते हैं, उसके बाद आप breakfast के time पर milk, चौलाई, या फिर मखाना, या फिर nuts, कोई seeds, इस तरह की चीज़े अगर आप लेते हैं, तो आपको बहुत अच्छी मात्रा में nutrients मिलते हैं, फिर हम mid morning की बात करते हैं, जहां पर आप एक fruit का portion ले सकते हैं, वो fruit किसी भी तरह का हो सक सकता है, कोशिश करें कि season के हिसाब से हम fruits ले, बट जो भी fruit ले वो अच्छा proportion, अच्छा portion अराउंड 200-250 grams तक ले ले, अगर कोई fruit juices लेना चाहता है, तो packed fruit juices भी लिये जा सकते हैं, और अगर आप घर में ही fruit juice निकाल के लेना चाहें, तो उसमें भी कोई बुराई नहीं, but always recommend to go for the whole fruits, then we'll come to the lunch, तो lunch में कुछ लोग फलाहार के लिए, morning में और evening में दो ताइम फलाहार करते हैं, तो जो लोग दो बार खा सकते हैं, वो लूँच की ताइम पर जैसे कर्ड, जैसे के भुनेवे आलू, जैसे sweet potato, शकरकंद की चाट, या फिर साबुदानी का पापड या उसकी खिचडी, kind of thing अपनी दाइट में ले सकते हैं, with good amount of curd, फिर उसके बाद शाम को अगर आप लेना चाहते हैं, तो अगेन अगर आपने सुबह दूद ले लिया है, तो आप evening में छाच या लसी ले सकते हैं, साथ में अगेन कोई fruit का इंटेक कर सकते हैं, या फिर इसे nuts या peanuts भी लिये जा सकते हैं, अब हम बात करते हैं, अपना proper तरीके से व्रत खोलने की, तो proper तरीके से व्रत खोलना है, तो उसके लिए आपको टू, जैसे समा के चावल, it is really good in proteins, it is really good in calcium, it is really good in iron, सिंघाडे का आटा, या सिंघाडे के आटे की preparation, या फिर साबुत दान या फिर आपने मकाने की कोई desert बना ली, या आपने जो व्रत के चावल होते हैं, जिसे भारत के अलग-अलग भागों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो आप उसकी खिचडी बना सकते हैं, आप उसकी खीर भी बना सकते हैं, साथ में आप curd, प्लेन अगर पसंद कर स्टार्ट होने वाले हैं, उससे पहले आप ऐसी calorie dense, कैसे protein dense और कैसे antioxidant dense चीजों की preparation कर सकते हैं, जो आपको बीच में थोड़ा एनरजाइज भी करती रहें, आपका व्रत भी बहुत अच्छे से चलता रहें, और आपको nutrients भी भरबूर मात्रा में मिलें, तो अगर आप कोई पंचीरी की फार में, चिकी की फार में, या किसी भी लड़ू की फार में, अगर आप खुब सारे nuts को crush करके डालते हैं, या फिर आप peanuts का कुछ प्रिपरेशिम दनाते हैं, आप चौलाई है, विच इस वेरी गुड इन iron and calcium, इस रिली सर्प्राइज इस रिली सर्प्राइज आप पहले से अपने व्रत की प्रिपरेशन कर सकते हैं, और बाकी की चीजों के लिए अगर कुटू का मतलब केवल कुटू की पूड़ी और आलू की सबजी ही नहीं, आप कुटू को डोसे की फार में बना सकते हैं, आप कुटू की खिजरी बना सकते हैं, आप कुटू से बना सकते हैं और कुटू की रोटी भी बनाई जा सकती हैं बजाए बहुत सारा आलु जो अगर कोई बहुत ज्यादा ओभीज फीमिल्स हैं अगर वो आलु का कंजम्शन बहुत ज्यादा नहीं करना चाहती है या डिसलाइकिंग है तो उसकी जगे पर लॉकी या गाजर को भी साबुदाने को खिचरी के तौर पर भी खीर के तौर पर भी इस्तमाल कर सकते हैं, हम मखाने को एक नमकीन के तौर पर भी इस्तमाल कर सकते हैं, डैजर्ट की फॉर्म में भी कर सकते हैं, और इसका रायता भी बनाया जा सकता है, आप आटे में, सिंघारे के आटे में भी और वेजिटेबल स्कूब अच्छे से लिजे और आप मिंट की चटनी उसको बहुत ज्यादा एक्सार्टिक बना दीजे जैसे आपने डोसा लिया है कुटू का तो आपने उसके साथ मुंगफली नारियल और सेंथा नमक और धनिया या पुदीना इस तरह की चटनी की प्रप कि आपने उसके से लिजे प्रपगे संवान इस लिए प्रपार की तो आपने लिए धन्गान आपने धना आपने की चटनी उसके स्वाट चेटनी नारिया है झाल झाल